अब देख रहे हैं बिहार में उप्षिनाव हो रहे हैं और चिरार पास्वान ने एलान कर दिया है कि वो इस उप्षिनाव में अपने कैनिडेट नहीं उतारेंगे तो सवाल यह है कि चिरार पास्वान कर दो वोट बैंक है वो इस चुनाव में किसके खेमे मिज़ाएगा क्या नितीस और महागरबंधन के खिलाप जो लोचपा की जो वोटर हैं वो वोट देंगे चलिए बिसिकली इस वीडियो में हम जन्सक्ति पार्टी रामबिलास अपने उमिद्बार नहीं उतारेगे लोचपार रामबिलास के अध्यक चिराग पास्वान ने इसका एलान सुंबार को कर दिया दिल्ली में पार्टी की राष्टे कारिकारनी के बैठक के बाद मीडिया से बात करते हुए चिराग पास्व में लोजपा राम्बिलास अपना अमिद्वार नहीं उतारेगी चिराग से जब यह सवाल पूछा गया कि पार्टी किस गडवंधन का समर्थन करेगी तब उन्होंने कहा ऐसे में उनकी पार्टी उस गडवंधन का समर्थन नहीं करेगी जिस गडवंधन में नितिश कुमार सामिल होंगे बताने कि मुकामा सीट से भाजपा से बहुवली लेता नलन सिंग की पत्नी सोनम देवी को अपना परत्यासी बनाया है सोनम देवी का मुकाबला राजप की परत्यासी निलम देवी से है निलम देवी राजप के बहुवली विधायक अनन सिंग की पत्नी है एक मामले में अनन सिंग के सजायापता होने के बाद उनकी विधायकी चली गई और मुकामा सीट जो है वो खाली हो गई वहीं गुपाल गन से बिज़ेपी की उमिद्वार कुशुम देवी है कुशुम देवी दीवंगत सुभास सिंग की पत्नी है उनका मुकाबला आरजेडी के मोहन गुपता से है बिज़ेपी के विधायक रहे सुभास सिंग के निधन से गुपाल गन सी खाली हुए है चिराक पास्वान ने दिल्ली में ये बता दिया है कि जिस गडवन्धन में नितिस्ठ कुमार रहेंगे, उनके जो वोटर्स है वो नहीं चाहते कि वो उधर वोट करना तो कोई मिला क्यों के है एक करना से एन्डायरेक्टली चिराक पास्वान पास्वान ने कह दिया है अपने वोटर से कि आप बिहार उप्षुनौब में बीज़िपी यानि कहें कि बिहार एंडिये को बोट करें यह संकीत बड़ा है जिस तरीके से चिराग पास्वान जो है उन्होंने उमिद्वार नहीं उतारा इसके बाद आज दिल्ली में बड़ा बयान भी उनका आयाता है कि जिस कट बंधर में निटिस कुमार है उनके पक्स में बोट जो है वो बिलकुल नहीं देना है तो क्लियर कट चिराग पास्वान का जबाब था इसारा था कि बीज़िपी को ही बोट करना है फ्ले आलामिता के लिए इतना ही आप देखते रहें इनुस परनेशन